Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं PRIYANKA. सो दोस्तों, आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं मेरी favourite face and body ubtan, जो कि मैं हफ्ते में तीन बार यूज़ करती हूँ एंड इसे मैं अपने घर पे ही बनाती हूँ खुद। एंड मैं क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स इसमें डालती हूँ मैं आपको चलिए आज दिखा देती हूँ। एंड आप देख सकते हैं मेरी फेस ग्लोइंग तो कर रही है बट थोड़ा सा एक्नी पिंपल भी हो गई है, तो ये भी तीन दिन में चला जाएगा ये मास्क अप्लाई करते करते। एंड इसे आप बॉडी एंड फेस दोनों पे ही अप्लाई कर सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे लिया है कच्ची हल्दी, हनी एंड नीम पत्ता एंड इन सारी चीज़ों को मैं पीस लूँगी। एंड यहाँ पे मैंने लिया है मसूर का दाल एंड इसे भी मैं पीस लूँगी। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे एक बोल ले रही हूँ, आप कोई सा भी कांच का बोल ले लीजिए। इसमें मैंने बेसन एंड चावल का आटा डाला है। Then मैं यहाँ पे मसूर का दाल जो आपने देखा वो मैंने पेस्ट कर लिया था, उसे मैंने डाला है। हल्दी आपने जो देखा उसे भी मैंने पेस्ट कर लिया है। एंड then मैं यहाँ पे नीम पत्ता वो भी मैंने पेस्ट करके डाला है। एंड then मैं यहाँ पे दही डाल रही हूँ एंड लास्ट में मैं यहाँ पे हनी डाल रही हूँ। एंड ये सारे इंग्रेडिएंट्स को आप अच्छी तरीके से मिक्स कर लीजिए एंड then इसे आप अपने फेस एंड बॉडी पे अप्लाई कीजिए। एंड फेस एंड बॉडी आपकी पूरा साफ सुथरा क्लीन होना चाहिए। एंड अगर आप भूल जाते हैं तो आप लिख लीजिए अपने एक पेपर में कि मैंने क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स डाला है। एंड um, ये जो ubtan है इसमें मैंने डाला है चावल का आटा जो आपकी स्किन को एक्सफोलिएट करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। एंड इसमें मैंने डाला है बेसन जो आपकी स्किन को बहुत ज़्यादा क्लीन करने में हेल्प करती हैं, क्लींजर का काम करती हैं। दही डाला है जो आपकी स्किन को मॉइस्चराइज करती हैं, साथ ही साथ एक्नी पिंपल की जो बैक्टीरिया है उसे भी ये दूर करती हैं। हल्दी डाला है इसमें, हल्दी भी आपकी एक्नी पिंपल की बैक्टीरिया को दूर करती है, then आपकी टैनिंग को दूर करती है। एंड नीम की जो गुण है वो तो आपको पता ही है कि वो कितना अच्छा है कि वो आपकी एक्नी को आने ही नहीं देते हैं। एंड नीम का जूस आप पी भी सकते हैं अगर आपको बहुत ज़्यादा एक्नी आती है तो। एंड ये मास्क मैं सूखा अच्छे तरीके से ड्राई कर लिया है इसे, बस थोड़ा सा ही गीला है, मैं ज़्यादा ड्राई नहीं करूँगी। इसे मैंने अच्छी तरीके से धो लिया है एंड एक्सफोलिएट करके ही आप इसे धो लीजिए। Then इसे धोने के बाद आप अच्छी तरीके से फेस को मॉइस्चराइज़ कर लीजिए एंड अच्छी तरीके से रब करके ही, हल्के हाथों से स्क्रब करके ही आप इसे धो धो लीजिए। एंड दही की जगह आप दूध भी अप्लाई डाल सकते हैं इसमें। एंड हनी बहुत ज़्यादा चेहरे को ग्लो करती है। अगर आपको ये ubtan पसंद आया है तो plzz like कर दीजिए, शेयर कर दीजिए एंड प्लीज़ सब्सक्राइब। बाय।